आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि पिक्चर देखकर आप लोग समझ गए होंगे कि आज हम लोग सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में बात करने वाले हैं। और 31 अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती मनाई जाती है। क्या मनाई जाती है? जयंती मनाई जाती है 31 अक्टूबर को। तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देखेंगे और बहुत सारे सवाल आप लोगों के दिमाग में बने हुए हैं इनको लेकर, उनके भी आप लोग देखेंगे, क्लियर जवाब आपको मिल सकेंगे। और देखिए हमारे देश के जो राजनेता है, पॉलिटिशियन है, जो राजनीतिक दल है, ये आप देखिए कि ऐसा दिखाते हैं जैसे नेहरू और वल्लभ भाई पटेल और महात्मा गांधी के बीच एक तरह से दुश्मनी हो, इनके बीच बनती ही ना हो। लेकिन आप सभी जानते हैं कि इनकी विचारधारा में फर्क हो सकता है, लेकिन सबका मकसद मकसद एक ही था, देश को आज़ाद करना, देश को एक रखना। और देखिए जब मंत्रिमंडल का गठन होता है नेहरू की, तो उसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल को भी शामिल किया जाता है, भीमराव अंबेडकर साहब को भी शामिल किया जाता है। इन सब की विचारधारा अलग थी, तो बहुत सारे इस तरह के सवाल रहते हैं, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, राजनेताओं से आजकल के पॉलिटिकल पार्टी और पॉलिटिशियन का कोई मतलब नहीं है, उनकी विचारधारा से कोई लेना देना नहीं है, बस उनके नाम पर वोट बैंक, वोट बटोरना इनका उद्देश्य है बस। कुछ और पिक्चर आप लोग देख रहे होंगे, देखिए नेहरू है, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये आप देखिए, माफ करिए गांधी और नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, और ये आप देखेंगे नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल। और आपने देखा होगा ये प्रधानमंत्री साहब वर्तमान मोदी साहब ने स्टैचू ऑफ यूनिटी जो बनी हुई है उसी की देख रहे होंगे। अगर हम लोग सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात करें तो देखिए वल्लभ भाई पटेल इनका वास्तविक नाम, आगे जाकर आप देखते हैं कि सरदार इन्हें टाइटल मिलता है। तो इनका जन्म वल्लभ भाई पटेल झावेर भाई पटेल का जन्म 1875 में, कब? 31 अक्टूबर 1875 में गुज नाडियाड गुजरात ब्रिटिश भारत में लेवा पाटीदार समुदाय के एक मध्यवर्गीय कृषि परिवार में हुआ था। आज का जो आप लोग गुजरात देखते हैं ना, उस समय यहाँ अंग्रेजों का शासन था पूरा। तो इनका जन्म आज के गुजरात में हुआ था। और गुजरात की बात करें तो आप देखेंगे वर्तमान में गांधीनगर इसकी राजधानी है।
और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र से लगती है। और विधानसभा में आप देखेंगे एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में छब्बीस सीटें हैं। यहाँ का क्षेत्रफल अगर आप देखें तो एक लाख इक्यानवे हज़ार चौबीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका गुजरात। और एक मई उन्नीस सौ साठ में गुजरात को राज्य बनाया गया था। उनकी जयंती अब राष्ट्रीय एकता दिवस और राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाई जाती है, क्योंकि आप देखते हैं कि बहुत सारी देसी रियासतें हुआ करती थीं, उन्हें एक करने में इनका ही योगदान माना जाता है सबसे ज़्यादा। उनकी जन्मतिथि का कोई आधिकारिक रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन उनके मैट्रिक परीक्षा के प्रश्न पत्रों पर इकतीस अक्टूबर अक्टूबर का उल्लेख है। उनकी जन्मतिथि के रूप में हम लोग उसी को मानते हैं। वह झावेर भाई पटेल उनकी पत्नी लाड़बाई के छह बच्चों में से चौथे थे और उनके पिता ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की सेना में भाग भी लिया था। और आप लोगों को बता दूं एक और, रानी लक्ष्मीबाई से भी कई बार आप देखते हैं कि एग्जाम में क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। रानी लक्ष्मीबाई का जन्म बनारस में हुआ था, इनकी शादी झांसी में हुई थी और इनकी डेथ कहाँ हुई थी? ग्वालियर में। और ग्वालियर में आप लोग इनकी समाधि भी आप लोग देखेंगे फूलबाग के पास। अगर हम लोग सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब की शिक्षा की बात करें तो आप देखेंगे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल हिंदू परिवार में पढ़े लिखे। उनका प्रारंभिक बचपन करमसाद में परिवार के कृषि क्षेत्रों में बीता और किशोरावस्था के अंत तक उन्होंने करमसाद में अपनी मध्य विद्यालय की शिक्षा पूरी की। साल अठारह सौ संतानवे में बाईस साल की उम्र में उन्होंने नडियाड पेट लाड के एक हाई स्कूल में से अपनी मैट्रिक की पढ़ाई पूरी की। और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने काम करने और कानून का अध्ययन करने के लिए इंग्लैंड जाने के लिए आवश्यक धन एकत्रित करने का लक्ष्य रखा और स्कूली शिक्षा के बाद उन्होंने कानून की किताबें उधार लेकर पढ़ाई की और डिस्ट्रिक्ट प्लीडर की परीक्षा पास की। और सन उन्नीस सौ में उन्होंने गोधरा में वकालत की प्रैक्टिस शुरू की। अपनी मेहनत और लगन से सरदार वल्लभ भाई पटेल एक काबिल वकील बने और उस समय काफ़ी चर्चा में भी रहते थे कौन? पटेल साहब अच्छे वकील माने जाते थे। उन्नीस सौ दो में आप देखेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल का कानून का अभ्यास करने के लिए बोरसाद खेड़ा जिला चले गए, जहां उन्होंने चुनौतीपूर्ण अदालती मामलों को सफलतापूर्वक संभाला। और जब अपने बड़े भाई के लिए इन्होंने अपने सपनों की बलिदानी दी, ये क्या घटना है? ये आप देखेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल का इंग्लैंड में कानून की पढ़ाई करने का सपना था और उसके लिए उन्होंने नौकरी की कमाई से मिलने वाले पैसों को इकट्ठा करना शुरू किया। जब उनके पास वह इंग्लैंड जाने के लिए पास और टिकट खरीदने के पैसे इकट्ठे हो गए तो उन्होंने जल्द ही इंग्लैंड जाने की तैयारी शुरू कर दी और उनके टिकट पर उनके नाम शॉर्ट फॉर्म वीजे पटेल लिखा हुआ था और उनके बड़े भाई विट्ठल भाई के भी वल्लभ भाई के समान सिग्नेचर थे। लेकिन जब सरदार वल्लभ भाई पटेल को पता चला कि उनके बड़े भाई की पढ़ाई करने के लिए इंग्लैंड जाने की इच्छा है, तब वह गहरी सोच में पड़ गए और कहते हैं कि उनका परिवार भी चाहता था इंग्लैंड पढ़ाई के लिए उनका बड़ा भाई ही जाए ताकि उनके घर खर्च में जल्द मदद कर सके। तो अपने परिवार की इच्छाओं और अपने बड़े भाई का सम्मान करते हुए उन्होंने अपने सपने का बलिदान दिया और खुद इंग्लैंड ना जाकर वो सारे पैसे जो इकट्ठा किए थे उन्होंने, कई महीने लग गए थे, उन्होंने अपने बड़े भाई को दे दिए और अपने बड़े भाई का सपना साकार किया। अगर हम लोग इनके परिवार की बात करें सरदार वल्लभ भाई पटेल की, तो साल अठारह सौ इक्यानवे में सरदार वल्लभ भाई पटेल की का विवाह 16 साल की उम्र में हो गया था, यानी कि आप देखिए बाल विवाह हुआ था इनका, और झावेरवा से हुआ था। साल 1900 में उन्होंने गोधरा में वकालत की प्रैक्टिस शुरू की और अपनी पति पत्नी झवेरवा को अप उनके माता पिता के घर से ले आया और दोनों ने मिलकर एक घर बसा लिया और उनके दो बच्चे थे, एक बेटी मनीबेन, इनका जन्म 1904 में हुआ था, एक बेटा दया भाई पटेल जिनका जन्म 1906 में हुआ था। सरदार वल्लभ भाई पटेल के दो बच्चे थे। साल 1909 में सरदार वल्लभ भाई पटेल की पत्नी गंभीर रूप से बीमार थी और बॉम्बे के एक अस्पताल में उनका ऑपरेशन किया गया। हालांकि उसके इसके इससे उबर नहीं पाई और इस बीमारी से उनकी मौत हो गई। और यह भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। कहते हैं कि पत्नी की डेथ जब हुई, सरदार वल्लभ भाई पटेल आनंद की एक अदालत में वकालत कर रहे थे और उन्हें अपनी पत्नी की मृत्यु की खबर वाला एक नोट मिला, लेकिन उन्होंने उसे पढ़ा, लेकिन मामले के अंत तक कोई संकेत दिए बिना अपने मामले को जारी रखा। यानी कि अपने काम में इतनी दिलचस्पी, इतनी ईमानदारी ईमानदारी रखते थे, कर्तव्य निष्ठा थी कि आप देखिए कि पत्नी के डेथ का मालूम चल जाता है फिर भी अपना कर्तव्य निभाते रहते हैं। अपनी पत्नी की मृत्यु के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल को उसके परिवार से ने फिर से शादी करने के लिए मजबूर किया, लेकिन कहते हैं कि उन्होंने मना कर दिया और उन्होंने अपने परिवार के अन्य सदस्यों की मदद से अपने बच्चों की परवरिश और की और उन्हें मुंबई के एक अंग्रेजी माध्यम के स्कूल में भेज दिया। पटेल की इंग्लैंड यात्रा, उनका बैरिस्टर बनना, साल 1911 की घटना है। 36 साल की उम्र में अपनी पत्नी की मृत्यु के दो साल बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इंग्लैंड की यात्रा की और लंदन में मिडिल टेम्पल इन में दाखिला लिया पढ़ाई के लिए, शिक्षा के लिए। और पिछली कोई कॉलेज पृष्ठभूमि नहीं होने के बावजूद पटेल अपनी शिक्षा में टॉप पर रहे और उन्होंने 36 महीने का कोर्स 30 महीने में पूरा किया और भारत लौटकर पटेल अहमदाबाद में बस गए और शहर के सबसे सफल बैरिस्टर में से एक बने, वकील में से एक बने।
और कहते हैं कि पहली बात जब आप देखिए गांधी जी से इनके दोस्त मिलने जा रहे थे तो ये गांधी जी का मजाक उड़ाते थे, लेकिन आगे चलकर आप देखिए गांधी जी से काफ़ी प्रभावित भी हुए। आगे बात आती है भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में, यानी कि देश की आज़ादी में सरदार वल्लभ भाई पटेल की क्या भूमिका है, ये भी सवाल उठते रहते हैं। और आप देखते हैं कि आजकल हमारे नेता किसी कोई भी आप देखिए योगदान को नकार देते हैं। कोई कह देता है देश में गांधी जी की आज़ाद, गांधी जी का योगदान नहीं है, कोई कहता है भीमराव अंबेडकर साहब का नहीं है, कोई कहता है कि किसका नहीं, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु का भी नकार देते हैं, कोई कह देता है कि नेहरू का नहीं है। देखिए अपनी जगह आप सोचिए कि हर किसी का देश की आज़ादी में योगदान है, चाहे वो कवि हो, चाहे आम लोग हों, कोई भी हो, देखिए पत्रकार हों, शिक्षक हों, हर जाति वर्ग के लोगों का देश की आज़ादी में योगदान रहा है। रास्ते अलग-अलग हो सकते थे, लेकिन आप देखेंगे कि उनका मंजिल एक ही था। सरदार वल्लभ भाई पटेल को शुरू से ही राजनीति में कोई ज़्यादा खास दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन साल 1917 में गोधरा में मोहनदास करमचंद गांधी के साथ उनकी मुलाकात ने पटेल के जीवन को मौलिक रूप से बदल दिया। और आप देखेंगे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कांग्रेस में शामिल हो गए और गुजरात सभा के सचिव बने, जो बाद में कांग्रेस का गढ़ बन गया। और गांधी के कहने पर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने अपनी नौकरी छोड़ दी थी और प्लेग और अकाल 1918 के समय खेड़ा में करों करों में यानी कि टैक्स में छूट के लिए लड़ने के लिए आंदोलन में शामिल हो गए थे। इतना आप देखिए गांधी जी की लोग ये लोग बात मानते थे, तो आप सोचिए कि गांधी जी और इनके बीच कभी भेदभाव हो ही नहीं सकता है। मतभेद होंगे, मनभेद नहीं हो सकते हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल गांधी के असहयोग आंदोलन 1920 में शामिल हुए और आप देखेंगे कितना 30 लाख सदस्यों की भर्ती के लिए पश्चिम भारत की यात्रा की। उन्होंने पार्टी फंड के लिए 1.5 मिलियन रुपए से अधिक भी एकत्रित किए। और वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि कहाँ से मिली? अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो ये क्वेश्चंस भी पूछ लेता है। भारतीय ध्वज को फहराने पर प्रतिबंध लगाने वाला एक ब्रिटिश कानून था और जब महात्मा गांधी को कैद किया गया था तब सरदार वल्लभ भाई पटेल ही थे जिन्होंने 1923 में ब्रिटिश कानून के खिलाफ नागपुर में सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किया। और यह 1928 का बारदौली सत्याग्रह था जिसमें वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि और दी और उन्हें पूरे देश में लोकप्रिय बना दिया। इतना बड़ा प्रभाव था कि पंडित मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए गांधी जी को गांधी जी को वल्लभ भाई का नाम सुझाया था। तो बारदौली की महिलाओं ने कहते हैं कि इन्हें सरदार की उपाधि दी। और एक उपाधि और है लोहे पुरुष की। देखिए इसकी भी अलग-अलग कहानी है। कहते हैं कि इन्हें एक कोई फोड़ा फुंसी हुई थी और गर्म लोहा उसमें डालने की बात होती थी, तभी वो फूट सकता था या उस, उसका उपचार हो सकता था। तो कहते हैं कि इन्होंने अपने हाथ से उसे डाल दिया था, इसलिए लोहे पुरुष इनका नाम रख दिया गया।
और एक कहानी और है, इस तरह का योगदान जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क ने किया और उन्हीं की वल्लभ भाई पटेल ने भी अपनी सूझबूझ से स्वतंत्र भारत को एक विशाल राष्ट्र बनाया। गांधी जी की पटेल जी की नीतिगत दृढ़ता के लिए उन्हें सरदार और लोहे पुरुष की उपाधि दी, जैसे जर्मनी का आयरन चांसलर कहा जाता है। और उसी तरह भारत में सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत के लोहे पुरुष के नाम से आप लोग जानते हैं। ये भी कहानी है। राष्ट्रव्यापी सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेना इनका। यहाँ क्या हुआ, ये सन 1930 में नमक सत्याग्रह के दौरान अंग्रेजों ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को गिरफ्तार कर लिया और बिना गवाहों के उन पर मुकदमा भी चलाया। द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस के फैसले पर फैलने पर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने केंद्रीय और प्रांतीय विधानसभाओं से कांग्रेस को वापस लेने की नेहरू के फैसले का समर्थन किया। और महात्मा गांधी के कहने पर 1942 में राष्ट्रव्यापी सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुंबई में ग्वालियर टैंक मैदान, जिसे अब अगस्त क्रांति मैदान कहा जाता है, में बात की तो वहां अपने जीवन के सर्वश्रेष्ठ चरण पर थे। और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के दौरान अंग्रेजों ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को गिरफ्तार कर लिया और 1942 से 1945 तक वे पूरी कांग्रेस कार्य समिति के साथ अहमदनगर के किले में कैद थे, यानी कि जेल में एक तरह से बंद थे। फिर बात आती है सरदार वल्लभ भाई पटेल कांग्रेस के कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में। तो आप देखेंगे कि गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल 1931 के सत्र कराची के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए और कांग्रेस ने मौलिक अधिकारों और नागरिक स्वतंत्रता की रक्षा के लिए खुद को प्रतिबद्ध किया और पटेल ने धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की स्थापना की वकालत की और श्रमिकों के लिए न्यूनतम मजदूरी और अस्पृश्यता का उन्मूलन उनकी अन्य प्राथमिकताओं में से एक था। और कई नेता आप देखते हैं कि ये भी कह देते हैं कि ये मुस्लिम विरोधी थे, लेकिन आप देखिए धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की बात इन्होंने ही की है। मतलब कोई धर्म नहीं होगा हमारे देश का, हमारे राष्ट्र का, सभी धर्म बराबर होंगे हमारे लिए। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में अपने पद का इस्तेमाल गुजरात में किसानों को जब्त की गई भूमि की वापसी को व्यवस्थित करने के लिए भी किया, यानी कि किसानों के लिए भी इन्होंने काम किया। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने समाज सुधारक भी माने जाते हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने शराब के सेवन, छुआछूत, जातिगत भेदभाव, गुजरात और बाहर महिला मुक्ति के लिए बड़े पैमाने पर काम किया। उन्होंने हिंदू मुस्लिम लोगों को एकता के साथ खड़े होकर एकजुट होने के लिए आह्वान किया। और गांधी जी की मुलाकात से पहले उनकी गांधी जी के बारे में सोच, जब गांधी जी से नहीं मिले थे उसके पहले गांधी जी के बारे में ये क्या सोचते थे? कहते हैं कि एक बार महात्मा गांधी गुजरात क्लब में भाषण देने आए और उस समय सरदार वल्लभ भाई पटेल क्लब में ब्रिज खेल रहे थे। गांधी जी की बात सुनने नहीं गए थे। जब एक अन्य कार्यकर्ता उनके मित्र जीवी मावलंकर महात्मा गांधी के भाषण में जाने लगे तो पटेल ने उन्हें रोक दिया और कहा कि गांधी आपसे पूछेंगे कि क्या आप जानते हैं कि गेहूं से कंकड़ कैसे निकालते हैं और यह स्वतंत्रता लाने वाला है। तो इस तरह का तंज कसते थे आप देखिए पहले।
और उस समय सरदार वल्लभ भाई पटेल महात्मा गांधी की स्वतंत्रता की विचारधारा को नहीं मानते थे। और पटेल के ऊपर गांधी का क्या प्रभाव पड़ा आगे चलकर, तो गांधी के जीवन और उनके सिद्धांतों का सरदार वल्लभ भाई पटेल के जीवन और विचारधाराओं पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा। जब गांधी ने असहयोग आंदोलन का आह्वान किया तो पटेल ने अपनी समृद्ध प्रथा को छोड़ दिया और खुद को स्वतंत्रता संग्राम के लिए समर्पित कर दिया। और उन्होंने गांधी जी के अहिंसा के मार्ग का भी समर्थन किया, उनका अनुसरण किया और गांधी के साथ दृढ़ता से खड़े रहे, तब भी जब अन्य नेता गांधी के कुछ विचारों से सहमत नहीं थे। तो इतनी नजदीकियां थी गांधी जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल के बीच। गांधी के सविनय अवज्ञा आंदोलन को विरोध का सामना करना पड़ा, लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने उनका समर्थन किया और गांधी के सुझाव पर उन्होंने 1946 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के चुनाव के लिए अपनी उम्मीदवारी वापस ले ली थी। और यहीं से आप देखिए विवाद खड़ा होना शुरू होता है। कहते हैं कि प्रधानमंत्री पद के लिए इनका नाम सबसे आगे था, लेकिन महात्मा गांधी जी के कहने पर इन्होंने अपना नाम वापस ले लिया था। और यहाँ भी आप देखिए कि बहुत सारे विद्वान इतिहासकार अपना अपना तर्क देते रहते हैं। कई लोग कहते हैं कि नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू एक विदेशों में पढ़ने पढ़े हुए व्यक्ति थे और वो अंग्रेजों की हर बात को समझ पाते थे, तो उन्हें विदेश मंत्री और प्रधानमंत्री बनाया गया। और कहते हैं कि सरदार वल्लभ भाई पटेल एकता को आप देखिए और देसी रियासतों को के मामले में एक तरह से इनकी सोच समझ अच्छी थी, इसलिए इन्हें होम मिनिस्टर और उप प्रधानमंत्री बना दिया गया। कानून के क्षेत्र में आप देखिए कि भीमराव अंबेडकर साहब की ख्याति पाए हुए थे, ज्ञान था उन्हें, इसलिए उन्हें कानून मंत्री बनाया गया। तो इस तरह की बातें कहा, कही जाती हैं, ठीक है। और आप देखिए कि आज का नेता आप लोग समझ सकते हैं कि अगर प्रधानमंत्री की रेस में दो हैं आगे सीधे चल रहे हैं, तो अपने किसी बुजुर्ग या अपने किसी मिट्टी की बात माने, कभी नहीं मानेगा। लेकिन आप देखिए उस समय गांधी जी की बात सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मानी और अपना नाम वापसी ले लिया। उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री के रूप में सरदार वल्लभ भाई पटेल। आजादी के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के पहले उप प्रधानमंत्री बने और 15 अगस्त 1947 को हमें आजादी मिल गई थी। फिर स्वतंत्रता की पहली वर्षगांठ पर सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत के गृह मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। इसके अलावा वह राज्य विभाग और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के प्रभारी भी थे और भारत के गृह और मंत्री और उप प्रधानमंत्री के रूप में सरदार पटेल ने पंजाब और दिल्ली से भागने वाले शरणार्थियों के लिए राहत प्रयासों का आयोजन किया और शांति बहाली करने के लिए काफी काम भी किया। और इन सब के अलावा सरदार वल्लभ भाई पटेल ने राज्य विभाग का कार्यभार भी संभाला और वे 565 के करीब रियासतों को भारत संघ में शामिल करने के लिए जिम्मेदार थे। उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए नेहरू ने सरदार को नए भारत का निर्माता और समेकक भी कहा था।
और हालांकि सरदार वल्लभ भाई पटेल की अमूल्य सेवाएं स्वतंत्र भारत के लिए केवल तीन वर्षों के लिए उपलब्ध थीं, क्योंकि भारत के इस वीर सपूत की मृत्यु पचहत्तर वर्ष की उम्र में आप देखेंगे पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पचास को बड़े पैमाने पर दिल, एक तरह से दिल का दौरा पड़ने से इनकी डेथ हो गई थी। और कहते हैं कि इनकी उम्र भी प्रधानमंत्री पद में इनकी बाधा बनी, तो ये भी कहते हैं। अब अलग-अलग बातें की जाती हैं। रियासतों के साथ मिलाने में सरदार वल्लभ भाई पटेल की भूमिका की बात करें तो ये भी दिलचस्प कहानी है। और एक बात याद रखिएगा कि अगर आप सोचिए कि अगर देसी रियासतें जो थीं, अगर सभी आज़ाद हो जाती, सभी देश बन जाती, तो हम लोग एक छोर से दूसरे छोर तक जाते और कहते कि हम लोग इतने देश, देशों का वीज़ा लेकर आए हुए हैं, इतने देशों की यात्रा करके आए हुए हैं। और कहते हैं कि देसी रियासतों को जो प्रेम से, प्यार से जो मानते थे, उन्हें उस तरह से सरदार वल्लभ भाई पटेल ने काम किया। और जो आप देखिए कि अच्छे से नहीं मानते थे, उनके लिए बुरा, बुरे तरीके से इन्होंने काम किया। कहते हैं गन्ना ले जाते थे, ऐसी कहावतें हैं। कहते थे कि लीजिए खा लीजिए मीठे स्वाद के रूप में, और अगर नहीं मानते हैं तो डंडा, जो गन्ना था वो डंडे का काम भी करते थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल अपने खराब स्वास्थ्य और उम्र के बावजूद संयुक्त भारत के निर्माण के बड़े उद्देश्य से कभी भी नहीं चूके। और भारत के पहले गृह मंत्री और प्रधानमंत्री के रूप में सरदार पटेल ने भारत संघ में लगभग पाँच सौ पैंसठ रियासतों के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। हालांकि त्रावणकोर, हैदराबाद, जूनागढ़, भोपाल, कश्मीर जैसी कुछ रियासतें भारत राज्य में शामिल होने के खिलाफ थी और जम्मू कश्मीर का मामला तो अभी तक बना हुआ है। सरदार पटेल ने रियासतों के साथ आम सहमति बनाने के लिए अथक प्रयास किए, लेकिन जहां भी आवश्यक हो वहां उन्होंने साम, दाम, दंड, भेद के तरीकों को अपनाने में कोई संकोच नहीं किया। आजकल आप देखिए हमारे नेता पॉलिटिशियन हैं जो साम, दाम, दंड, भेद ये कहाँ अपनाते हैं? राजनीति में, चुनाव जीतने के लिए। लेकिन आप देखिए हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कहाँ अपनाया था? देश को एक करने में, देश को एक बनाए रखने में। और उनके नवाब द्वारा शासित जूनागढ़ की रियासत और निजाम द्वारा शासित हैदराबाद को जोड़ने के लिए बल का इस्तेमाल किया था, क्योंकि आप देखेंगे कि इन दोनों ने अपने अपने राज्यों को भारत संघ के साथ विलय नहीं करने की कामना की थी। लेकिन जम्मू कश्मीर में आप देखते हैं हस्ताक्षर के द्वारा शामिल हुई थी। नेहरू और पटेल की बात करें अगर हम लोग, तो आप देखें नेहरू और पंडित जवाहरलाल नेहरू जो देश के पहले प्रधानमंत्री बने थे और पहले गृह मंत्री और प्रधानमंत्री पटेल साहब की बात हो रही है, आपस में एक दुर्लभ संयोजन थे। वे एक दूसरे के पूरक थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इन दो महान नेताओं में परस्पर प्रशंसा और काफी सम्मान था। हालांकि इन दोनों के दृष्टिकोण में काफी मतभेद थे। मतभेद थे, मनभेद नहीं थे। मतभेद होना गलत नहीं है, मनभेद होना गलत है। लेकिन इन दोनों के लिए ही अंतिम लक्ष्य यह खोजना था कि भारत के लिए सबसे अच्छा क्या हो। इनके लिए कुर्सी प्यारी नहीं थी, इनके लिए यही था कि भारत को किस तरह से एक रखा जाए, आगे बढ़ाया जाए।
इन दोनों में आप देखिए मतभेद ज्यादातर कांग्रेस पदानुक्रम, कार्यशैली और विचारधारा को लेकर ही थे और कांग्रेस के भीतर नेहरू को व्यापक रूप से वामपंथी समाजवाद माना जाता था, जबकि पटेल की विचारधारा को दक्षिणपंथी पूंजीवाद के साथ जोड़ा जाता था। और साल 1950 में कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए उम्मीदवारों की पसंद में नेहरू और पटेल के बीच काफी मतभेद थे। तब नेहरू ने जेबी कृपलानी का समर्थन किया था, लेकिन पटेल की पसंद पुरुषोत्तम दास टंडन थे और अंत में कृपलानी को सरदार वल्लभ भाई पटेल के उम्मीदवार पुरुषोत्तम दास टंडन ने हराया था। हालांकि यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि इनके मतभेद कभी भी इतने बड़े नहीं थे कि कांग्रेस या सरकार में एक बड़ा विभाजन हो सके, पार्टी टूट जाए या आप देखिए देश को नुकसान हो। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री के रूप में सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात करें, देखिए उप प्रधानमंत्री का पद संविधान में नहीं है, ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। 15 जनवरी 1942 को वर्धा में आयोजित एआईसीसी सत्र में गांधी जी ने औपचारिक रूप से जवाहरलाल नेहरू को अपने राजनीतिक उत्तराधिकारी के रूप में नामित किया था। और यह महात्मा गांधी के अपने शब्दों में राजा जी नहीं, सरदार वल्लभ भाई पटेल नहीं, लेकिन जवाहरलाल नेहरू मेरे उत्तराधिकारी होंगे, जब मैं चला जाऊंगा तो वही मेरी भाषा बोलेंगे। तो कहते हैं कि नेहरू को पसंद कहते करते थे गांधी जी और उसके भी कारण रहे होंगे। इस प्रकार यह देखा जा सकता है कि यह महात्मा गांधी के अलावा और कोई नहीं सो नहीं थे जो चाहते थे नेहरू जनता के अलावा भारत का नेतृत्व भी करें। और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने हमेशा गांधी की बात सुनी और उनकी बात मानी भी, और जिनकी खुद स्वतंत्र भारत में कोई राजनीतिक महत्वाकांक्षा नहीं थी। हालांकि साल 1946 में कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए प्रदेश कांग्रेस समितियों के पास एक अलग विकल्प था जो कि थे सरदार पटेल। भले ही नेहरू की एक बड़ी जन अपील थी और दुनिया की व्यापक दृष्टि भी थी, मगर 15 में से 12 पीसीसी में ने पटेल को कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में समर्थन दिया था। और एक महान कार्यकारी आयोजक और नेता के रूप में सरदार वल्लभ भाई पटेल के गुणों की व्यापक रूप से सराहना की गई। लेकिन कहते हैं कि गांधी के कहने पर इन्होंने अपनी उम्मीदवारी वापसी ले ली थी। और जब नेहरू को पीसीसीआई पीसीसी की पसंद के बारे में पता चला तो वो बेचुप रहे और महात्मा गांधी को लगा कि जवाहरलाल नेहरू जवाहरलाल दूसरा स्थान नहीं लेंगे। यानी कि आप देखिए ऐसा माना जा रहा था कि अगर होम मिनिस्टर या उप प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को बनाया जाए तो वो असंतुष्ट रहेंगे, लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल हर तरीके से आप देखिए संतुष्ट रहेंगे, एडजस्ट कर लेंगे। और उन्होंने पटेल से कांग्रेस अध्यक्ष के लिए अपना नामांकन वापस लेने के लिए कहा और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने हमेशा की तरह गांधी की बात मानी और फिर जेबी कृपलानी को जिम्मेदार जिम्मेदारी सौंपने से पहले नेहरू नेहरू साल 1946 में थोड़े समय के लिए कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला। और नेहरू के लिए स्वतंत्र भारत का प्रधानमंत्री अंतरिम कैबिनेट में उनकी भूमिका का एक विस्तार मात्र था। और यह जवाहरलाल नेहरू की ही थे जिन्होंने 2 सितंबर 1946 से 15 अगस्त 1947 तक भारत की अंतरिम सरकार का नेतृत्व किया था।
और नेहरू प्रधानमंत्री की शक्तियों के साथ वायसराय की कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष भी थे। और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने गृह विभाग, सूचना और प्रसारण विभाग का नेतृत्व करते हुए परिषद में दूसरा सबसे शक्तिशाली पद संभाला था। और भारत के स्वतंत्र होने से दो हफ्ते पहले एक अगस्त साल उन्नीस सौ सैंतालीस को नेहरू ने पटेल को एक पत्र लिखकर उन्हें कैबिनेट में शामिल होने के लिए कहा। हालांकि नेहरू ने यह संकेत दिया कि वह पहले से ही पटेल को मंत्रिमंडल का सबसे मजबूत स्तंभ मानते हैं। और फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने निर्विवाद निष्ठा और भक्ति का आश्वासन देते हुए इसका उत्तर दिया। साथ ही उन्होंने यह भी उल्लेख किया कि उनका संयोजन अटूट है और इसी में उनकी ताकत है। पटेल और सोमनाथ मंदिर की बात कर लेते हैं। सोमनाथ मंदिर आप देखते हैं कि कहाँ, गुजरात में आपको देखने को मिलता है। तेरह नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत के तत्कालीन उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने सोम, सोमनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण की कसम खाई और सोमनाथ को अतीत में कई बार नष्ट किया गया और इसे बनाया भी गया, लूटा भी गया। उन्हें महसूस कि, उन्होंने महसूस किया कि इस बार खंडहरों से इसके पुनरुत्थान की कहानी भारत के पुनरुत्थान की कहानी का प्रतीक होगी। ये गुजरात में सोमनाथ मंदिर आपको देखने को मिलेगा, तो ये भी याद रखिएगा। ये भारतवर्ष के पश्चिमी छोर पर देखने को मिलेगा। इसे आज भी भारत के बारह ज्योतिर्लिंगों में से सर्वप्रथम ज्योतिर्लिंग के रूप में जाना जाता है। कहते हैं कि इसका निर्माण स्वयं चंद्रदेव ने किया था, जिसका उल्लेख ऋग्वेद में देखने को मिलता है। ठीक है, हिंदू हितों के रक्षक के रूप में सरदार पटेल की अगर हम लोग बात करें तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के सबसे उच्च सम्मानित जीव जीवनीकार में से एक राजमोहन गांधी के अनुसार पटेल भारतीय राष्ट्रवाद का हिंदू चेहरा थे। नेहरू भारतीय राष्ट्रवाद का धर्मनिरपेक्ष और वैश्विक चेहरा थे। हालांकि दोनों ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की छत्र छाया में काम किया। और सरदार वल्लभ भाई पटेल हिंदू हितों के खुले रक्षक थे। हालांकि इसने पटेल की को अल्पसंख्यकों के बीच कम लोकप्रिय बना दिया था। हालांकि पटेल कभी सांप्रदायिक नहीं थे और गृह मंत्री के रूप में उन्होंने दंगों के दौरान दिल्ली में मुस्लिम जीवन की रक्षा करने की पूरी कोशिश की। और पटेल की परवरिश के कारण उनका दिल तो हिंदू था, लेकिन उन्होंने निष्पक्ष और धर्मनिरपेक्ष हाथ से शासन किया। यानी कि आप देखिए, जन्म से भले ही वो हिंदू थे, लेकिन उन्होंने कभी सांप्रदायिकता को बढ़ावा नहीं दिया, सांप्रदायिक नहीं हुए। ब्रिटिश भारत के विभाजन के खिलाफ किस तरह से सरदार वल्लभ भाई पटेल थे? पटेल साहब ने अपने प्रारंभिक वर्षों में ब्रिटिश भारत के विभाजन का विरोध किया। हालांकि उन्होंने दिसंबर साल 1946 तक भारत के विभाजन को स्वीकार कर लिया था। तब वीपी मेनन और अबुल कलाम आजाद सहित कई लोगों ने महसूस किया कि पटेल नेहरू की तुलना में विभाजन के विचार के प्रति अधिक ग्रहणशील थे।
और अबुल कलाम आज़ाद अंत तक विभाजन के कट्टर आलोचक थे। हालाँकि पटेल और नेहरू के साथ ऐसा नहीं था। आज़ाद ने अपने संस्मरण इंडिया विंस फ्रीडम में कहा कि उन्हें आश्चर्य और दुख हुआ जब सरदार वल्लभ भाई पटेल ने विभाजन की आवश्यकता के जवाब में जवाब में कहा कि हमें यह पसंद आया हो या नहीं, मगर भारत में पहले से ही दो राष्ट्र मौजूद थे। और मुझे लगता है कि आप देखेंगे, पढ़े होंगे इतिहास तो आप सभी को मालूम होगा कि उस समय अंत आते आते विकल्प भी नहीं बचा था पाकिस्तान को अलग करने के अलावा, क्योंकि आप देखिए जिस तरह से दंगे हो रहे थे, फसाद हो रहे थे। सरदार और आरएसएस की बात करें, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की, और इसके फाउंडर की बात करें तो के बी हेडगेवार इसके फाउंडर थे। और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें आरएसएस की, किसकी? आरएसएस की, हिंदुत्व की बात करता है, हिंदू राष्ट्र की बात करता है आरएसएस। 27 सितंबर 1925 में इसकी स्थापना हुई थी, नागपुर में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो पटेल का शुरू में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और हिंदू हित में उनके प्रयासों के प्रति नरम रुख था। हालाँकि गांधी की हत्या के बाद सरदार पटेल ने आरएसएस पर प्रतिबंध लगा दिया था, तो ये पॉइंट जरूर याद रखिएगा। और साल 1948 में संघ पर प्रतिबंध लगाने के बाद उन्होंने लिखा, उनके सभी भाषण सांप्रदायिक जहर से भरे हुए। किसके? आरएसएस के। और इस जहर के अंतिम परिणाम के रूप में देश को गांधी के अमूल्य जीवन का बलिदान भुगतना पड़ा। और अंततः 11 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को आरएसएस पर से प्रतिबंध हटा दिया गया, लिया गया, जब गोल पर गोलवलकर प्रतिबंध को रद्द करने की शर्तों के रूप में कुछ वादे करने के लिए सहमत हुए। तो सबसे पहले आरएसएस पर प्रतिबंध किसने लगाया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। तब सर, भारत सरकार ने प्रतिबंध हटाने की घोषणा करते हुए अपनी विज्ञप्ति में कहा कि संगठन उसके नेता ने संविधान झंडे के प्रति वफादार रहने का वादा किया था। सरदार पटेल के आर्थिक विचार अगर हम लोग देखें तो आत्मनिर्भरता पटेल के आर्थिक दर्शन के प्रमुख सिद्धांतों में से एक था। और आज जो हम लोग आत्मनिर्भरता की बात करते हैं ना, तो आप सोचिए कि पहले ही आत्मनिर्भरता की बात हो रही थी, आत्मनिर्भर बनने की बात हो रही थी। और वे भारत को तेजी से औद्योगिक औद्योगिकृत होते देखना चाहते थे और इसके लिए बाहरी संसाधनों पर निर्भरता को कम करना अनिवार्य था। और पटेल ने गुजरात में सहकारी आंदोलन आंदोलनों का मार्गदर्शन किया और केरा जिला सहकारी दुग्ध उत्पादक संघ की स्थापना में मदद की, जो आगे चलकर पूरे देश में डेयरी फार्मिंग के लिए एक गेम चेंजर साबित हुआ। और पटेल समाजवाद के लिए उठाए गए नारों से प्रभावित नहीं थे और उन्होंने इस पर बहस करने से पहले ही भारत को क्या करना है, इसे कैसे साझा करना है और साथ ही भारत की आवश्यकता के बारे में बात की। और सरकार के लिए उन्होंने जिस भूमिका की परिकल्पना की थी वह एक कल्याणकारी राज्य की थी, लेकिन फिर उन्होंने यह महसूस किया कि अन्य देशों ने विकास के अधिक उन्नत चरणों में कार्य किया।
पटेल ने राष्ट्रीयकरण को पूरी तरह से खारिज कर दिया और वे नियंत्रण के खिलाफ थे और उनके लिए उनके लिए लाभ का मकसद परिश्रम के लिए एक बड़ा उत्तेजक था, कोई कलंक नहीं था। पटेल बेकार रहने वाले लोगों के खिलाफ थे। साल 1950 में उन्होंने कहा, लाखों बेकार हाँ जिन, जिनके पास कोई काम नहीं है उन्हें मशीनों पर रोजगार नहीं मिल सकता है। और उन्होंने मजदूरों से उचित हिस्से का दावा करने से पहले धन बनाने में भाग लेने का आग्रह भी किया। और सरदार वल्लभ पटेल ने निवेश आधारित विकास की हिमायत की। उन्होंने कहा, कम खर्च करें, अधिक बचत करें और जितना हो सके निवेश करें और यह हर नागरिक का आदर्श वाक्य होना चाहिए। और जैसा कि बात करते हैं आप लोग कि अंतिम समय आता है सबका, तो साल 1948 में महात्मा गांधी की हत्या हो जाती है और इसके बाद आप देखिए इन्हें दिल का दौरा पड़ता है। फिर साल 1950 के उत्तरार्ध में उनका स्वास्थ्य फिर से एक बार बिगड़ने लगता है सरदार पटेल वल्लभ भाई पटेल का। इसके बाद दिसंबर में उन्हें बॉम्बे ले जाया गया और फिर वहां उन्हें दूसरा दिल का दौरा पड़ा और 15 दिसंबर साल 1950 को उनकी डेथ हो जाती है। फिर साल 1980 में अहमदाबाद के मोती शाही महल महल में सरदार पटेल राष्ट्रीय स्मारक खोला गया और साथ ही गुजरात में नर्मदा नदी पर एक प्रमुख बांध उनके नाम पर सरदार सरोवर बांध के रूप में समर्पित किया गया। इसके अलावा अहमदाबाद में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे और कई शैक्षणिक संस्थानों के नाम पर का नाम भी पटेल के नाम पर रखा गया। और साल उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्हें मरने के बाद भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। और भारत रत्न आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुआ था। फिर साल 2014 में घोषणा की गई कि अब से भारत राष्ट्र पितिवर सरदार पटेल के जन्म यानी कि 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाएगा। जब से नई सरकार आई, मोदी साहब आए। स्टैचू ऑफ यूनिटी, पटेल उनकी मृत्यु तक एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता रहे। ये आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े रहे हमेशा। और रामचंद्र गुहा के जैसे कई इतिहासकारों को लगता है कि यह विडंबना है कि पटेल पर भाजपा द्वारा दावा किया जा रहा है जब वह स्वयं एक आजीवन कांग्रेसी थे। आप देखिए, कांग्रेस, भाजपा, भारतीय जनता पार्टी सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात करती रहती है, उनकी विचारधारा की बात करती है, लेकिन एक कांग्रेस के नेता थे, ना कि बीजेपी के। कांग्रेस नेता शशि थरूर ने यह आरोप लगाया कि भाजपा स्वतंत्रता सेनानियों और पटेल जैसे राष्ट्रीय नायकों की विरासत को हाईजैक करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि उनके पास जश्न मनाने के लिए इतिहास में अपना कोई नेता नहीं है। और याद रखिए, इनका आरएसएस से जुड़ाव नहीं रहा है। कई विपक्षी नेता पटेल को उपयुक्त बनाने और नेहरू परिवार को गलत तरीके से चित्रित करने के दक्षिणपंथी पार्टी के प्रयासों में निहित स्वार्थ देखते हैं। और उनतीस सौ नवासी करोड़ रुपए की लागत से बना सरदार पटेल की इस प्रतिमा में भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की पारंपरिक धोती शॉल पहने हुए दिखाया गया है और जो नर्मदा नदी के ऊपर मौजूद है।
और इस मूर्ति को दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति के रूप में जाना जाता है। इसकी ऊंचाई लगभग एक सौ बयासी मीटर है और यह चीन की स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा से 177 फीट ऊंची है, जो वर्तमान में दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है। कौन? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। साथ ही भारत के लोहे पुरुष कहे जाने वाले सरदार वल्लभ भाई पटेल की इस मूर्ति को तैयार करने के लिए पूरे देश से लोहा इकट्ठा किया गया था। तो ये कहानी है सरदार वल्लभ भाई पटेल की। और देखिए उस समय जो भी नेता रहे किसी के योगदान को कभी भी नहीं नकारा जा सकता है। और अगर आप देखिए कोई अगर नेहरू को गाली दे रहा है, कोई महात्मा गांधी को गाली दे रहा है, कोई सरदार वल्लभ भाई पटेल को गाली दे रहा है, कोई अगर भीमराव अंबेडकर को गाली दे रहा है, तो असल में इन्होंने ना किसी नेता को नहीं पढ़ा है, ना ही किसी इतिहास में, में कुछ पढ़ा है। समझ रहे हैं आप लोग? तो याद रखिए। और आप देखिए आज़ादी के बाद हजारों समस्याएं मुँह बाग खड़ी हुई थी मुँह खोल के, लेकिन उस समय इस तरह के नेता थे हमारे, पॉलिटिशियन थे, ज़मीन से जुड़े हुए नेता थे, और इसलिए समाधान हो सका और भारत एक हो सका। आज के अगर नेता होते तो कब के आप देखते बर्बाद हो चुके होते हम लोग। तो बहुत अलग उनका नज़रिया था। और आप देखिए संविधान जो उन्होंने बनाया उसी पर हम लोग चल रहे हैं। चलिए और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। और आप तो मुझे लगता है कि पढ़े लिखे हैं, इतिहास पढ़ते रहते हैं, तो आप सभी लोग जानते भी होंगे। आप लोग यूनिवर्सिटी, फेसबुक यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे होंगे और ना ही करिएगा, क्योंकि वो महंगी भी पड़ती है कभी-कभी। और उनके पास भी अपने अपने तर्क होते हैं, पता नहीं कहाँ से लाते हैं तर्क। चलिए बताइएगा, और किसी के बारे में बात करनी हो और कुछ जानना हो तो ज़रूर हम लोग बात करेंगे, ठीक है।